थी, अन्य महानुभाव, देवी और सज्जनों, देश के अलग अलग हिस्सों में आज त्योहारों और उत्सवों का अवसर है। आज बैशाखी है, बोहाग बिहू है, आज से ओडिया नववर्ष भी शुरू हो रहा है। हमारे तमिलनाडु के भाई बहन भी नए वर्ष का स्वागत कर रहे हैं। मैं उन्हें पुत्तांड की बधाई देता हूं। इसके अलावा भी कई क्षेत्रों में नववर्ष शुरू हो रहा है, अनेक पर्व मनाए जा रहे हैं। मैं समस्त देशवासियों को सभी पर्वों की बहुत बहुत बधाई देता हूं। आप सभी को भगवान महावीर जयंती की भी बहुत बहुत शुभकामनाएं। साथियों, आज का ये अवसर दो अन्य कारणों से और विशेष हो गया है। आज पूरा देश बाबा साहब भीमराव आंबेडकर को उनकी जयंती पर आदरपूर्वक, श्रद्धापूर्वक याद कर रहा है। बाबा साहब जिस संविधान के मुख्य शिल्पकार रहे, उस संविधान ने हमें संसदीय प्रणाली का आधार दिया। इस संसदीय प्रणाली का प्रमुख दायित्व देश के प्रधानमंत्री का पद रहा है। ये मेरा सौभाग्य है कि आज मुझे pradhanmantri sangrahalaya देश को समर्पित करने का अवसर मिला है। ऐसे समय में जब देश अपनी आजादी के पचहत्तर वर्ष का पर्व, आजादी का अमृत महोत्सव मना रहा है, तब ये म्यूजियम एक भव्य प्रेरणा बनकर आया है। इन पचहत्तर वर्षों में देश ने अनेक गौरवमय पल देखे हैं। इतिहास के झरोखे में इन पलों का जो महत्व है वह अतुलनीय है। ऐसे बहुत से पलों की झलक pradhanmantri sangrahalaya में भी देखने को मिलेगी।
अखाड़ा में इस वक्त बड़ी खबर आ रही है कि युद्ध के पचासवें दिन भी रूस के लड़ाकू हेलीकॉप्टर यूक्रेन पर हमला कर रहे हैं। रूस की सेना हेलीकॉप्टर के जरिए यूक्रेन के सैन्य ठिकानों पर हमले का दावा कर रही है। ये वीडियो रूस की ओर से जारी किया गया है, जिसमें दिखाया गया है कि रूस के लड़ाकू हेलीकॉप्टर चुन चुन कर अपने टारगेट को तबाह कर रहे हैं और फिर अपने ठिकानों पर वापस आ गए। युद्ध की एक नीति है साई ऑप्स, दोनों तरफ से अलग अलग बातें किए जाएंगी, अलग अलग क्लेम्स किए जाएंगे। इसकी पुष्टि औपचारिक तौर पर कर पाना बहुत ही कठिन है। लेकिन यूक्रेन क्या कह रहा है, रूस क्या कह रहा है, क्या दिखा रहा है, ये हम आपको बता रहे हैं। जहां यूक्रेन कहता है कि हमने रूस के हेलीकॉप्टर मार गिराए, टैंकों को उड़ा दिया, वहीं रूस का कहना है कि उनके हेलीकॉप्टर यूक्रेन में टारगेट्स को चुन चुन कर नेस्तनाबूद कर रहे हैं और फिर वापस अपने बेस पर आ रहे हैं। यह वीडियो रूस ने जारी किया है। अब यूक्रेन का मारियुपोल शहर इस वक्त महायुद्ध का एपिसेंटर बना हुआ है। सबसे ज्यादा ऑपरेशन इसी शहर में हो रहे हैं, सबसे ज्यादा बम और मिसाइल अटैक भी इसी शहर पर हो रहे हैं। रूस की सेना ने मारियुपोल पर कब्जे का दावा कर दिया है। वजह है कि यूक्रेन की छत्तीसवीं मरीन ब्रिगेड के एक हज़ार छब्बीस सैनिकों का सरेंडर। तो आखिर यूक्रेन के राष्ट्रपति ज़ेलेंस्की से धोखा कैसे हो गया? क्या यूक्रेन की बदनाम ब्रिगेड बेईमान निकली? देखिए हमारी यह खास रिपोर्ट।
मारियुपोल का वीरान शहर इससे पहले अपना मुंह खोल पाता, अपने गम बांटने की कोशिश करता, दुनिया को अपने आंसू दिखा पाता। उससे पहले रूसी टैंकों ने टूटे बिखरे शहर को दहला दिया। पुतिन के टैंकों ने एक एक कर नौ धमाके किए। दिन हो या रात, यूक्रेन के मारियुपोल पर बमों और मिसाइलों की बरसात हो रही है। मारियुपोल की जमीन कांप रही है, आसमान धुआं धुआं हो चुका है।
पूरब, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण, हर तरफ से मारियुपोल पर लगातार हमले हो रहे हैं। ये यूक्रेन का सबसे खतरनाक फ्रंट है। हर गली, हर सड़क पर युद्ध अपना तांडव दिखा रहा है। हर तरफ रूस के टैंक घूम रहे हैं। रूस ने जिस इरादे से यूक्रेन पर हमला किया था, अब रूस उससे बेहद करीब पहुंचता नजर आ रहा है। पुतिन की सेना ने पहले मारियुपोल शहर की घेराबंदी की, हमले किए, तबाही और बर्बादी की और अब हमलों को और बढ़ा दिया। यूक्रेन के कोने कोने में रूस बमों और मिसाइलों से हमला कर जल्द से जल्द कब्जा करने की कोशिश में जुटा है। यूक्रेन की इमारतें जल रही हैं, खंडरों में तब्दील हो रही हैं। लोग अपनी जान बचाने के लिए भाग रहे हैं। लेकिन मारियुपोल पर ना तो कभी हमले रुके थे और ना अब हमलों में कमी आ रही है। आसमान से ली गई इन तस्वीरों में शहर में हर जगह आग और धुआं ही नजर आ रहा है। शहर की हर इमारत को नेस्तनाबूद कर दिया गया है। हर जगह से धुआं उठता हुआ नजर आ रहा है। अमेरिकी स्पेस फर्म मैक्सर टेक्नोलॉजीज की इन तस्वीरों में हर जगह खतरा ही खतरा है। मारियुपोल हो या खेरसॉन, हर शहर के बाहर रूस विनाश का सामान पहुंचा चुका है। मारियुपोल शहर के अंदर चारों तरफ इस वक्त रूसी फौज है। लगभग दो महीने से ये शहर ऐसे ही घिरा हुआ है। जैसे जैसे रूस की बख्तरबंद गाड़ियां मारियुपोल शहर के सेंटर तक पहुंच रही हैं, जैसे जैसे रूस का नए इलाके पर कब्जा हो रहा है, हजारों गाड़ियों में सवार लोग परिवार के साथ भागने की कोशिश कर रहे हैं।
यूक्रेन में रूस के हमले से कितनी तबाही हुई है, इसकी एक और तस्वीर आपको दिखाते हैं। रूस के हमलों से मारियुपोल शहर का पूरा चेहरा ही बदल गया है। ये दो तस्वीरें अब हम आपको दिखाएंगे मारियुपोल शहर की एक इमारत की हैं। रूस के हमलों से पहले ये इमारत कितनी खूबसूरत थी, आप इन तस्वीरों में देख सकते हैं। लेकिन रूस के हमलों के बाद ये इमारत पहचान में भी नहीं आ रही है और खंडहर में बदल गई है।
Mariupol शहर रूस के लिए बहुत ही स्ट्रेटेजिक मायने रखता है, क्योंकि मारियुपोल शहर एक तटीय शहर है। यहां पर बहुत बड़ा समुद्री डॉक्स हैं जिसकी वजह जिसका इस्तेमाल रूस करना चाहता है, क्योंकि गर्म पानी का बंदरगाह मारियुपोल सबसे बड़ा बंदरगाह है उस तरफ ब्लैक सी पर, और जिस पर कब्जा रूस के लिए बहुत ही अनिवार्य है।